हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. इधर बनाने वाली हूँ नूडल्स में, पर सिंपल तरीके से। इसके लिए मैंने कुछ सब्जियाँ ली हैं। इधर मैंने शिमला मिर्च ली है, टमाटर लिया है, प्याज ली है, गाजर ली है और आलू लिए हैं। इनको मैंने लंबा लंबा काट लिया था, बिल्कुल पतला काटना है लंबा। इधर मैंने दो से तीन लहसुन लिया था, इनको मैं भी मैंने काट लिया है और इधर थोड़ा सा अदरक लिया था, इसको भी मैंने लंबा काट लिया है। वेजिटेबल आप अपने हिसाब से ले सकते हो, आपको क्या लेना है क्या नहीं। इधर मैंने नूडल्स लिए हैं, वो मैंने टॉप टेस्ट के नूडल्स लिए हैं। आप कोई सी भी वैरायटी के नूडल्स ले सकते हो, ये आपके ऊपर है। इधर मैंने अब कर दी, अपनी रख दी है गैस पर कढ़ाई गर्म होने के लिए। कढ़ाई गर्म हो गई तो इसमें डालने वाली हूँ मैं तीन गिलास पानी। तीन गिलास पानी डालने के बाद पानी को बॉयल होने देंगे यहाँ पे। उससे पहले इसमें डाल देंगे डाल दूँगी मैं एक चम्मच तेल और थोड़ा सा आधा चम्मच इसमें नमक। इससे क्या है, हमारे नूडल्स इसमें डालेंगे तो अच्छे खिले खिले बनेंगे, वो चिपकेंगे चिपकेंगे बिल्कुल भी नहीं। पानी हमारा देखिए बॉयल हो चुका है, अच्छे से बॉयल हो चुका है। तो अब है नूडल्स डालने की बारी। तो इधर मैंने नूडल्स इसी तरह से मैं आराम से इसमें छोड़ दूँगी, एकदम मुझे तोड़, अगर इनको बार बार चलाना नहीं है नूडल्स को, ये जैसे जैसे पानी बॉयल होता जाएगा अपने आप ही इस तरीके से फैल जाएंगे। फिर हल्के से हाथों से इस तरीके से हम इनको कढ़ाई में फैला देंगे। नूडल्स को हमें ज़्यादा चलाना नहीं है इसमें, क्योंकि ज़्यादा चलाएंगे तो नूडल्स टूटने का डर रहता है। बस थोड़ा सा बीच में इस तरीके से कर देंगे कि वो कढ़ाई में चिपके नहीं। वैसे तेल डाल देते हैं तो इन ये चिपकते नहीं हैं। नूडल्स यहाँ पर मेरे अच्छे से बॉयल हो चुके हैं। मैं थोड़ा चेक करके आपको बताती हूँ नूडल्स को तरीके से मैंने लिया। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद देखिए, मैंने आपको बताया मेरे नूडल्स एकदम पक चुके हैं, ये पक चुके हैं। तो अब मैं इधर गैस को मैंने बंद कर दिया है। तो अब है नूडल्स को कढ़ाई में से निकालने के बारी। इधर मैंने ये बर्तन के ऊपर छलनी रख दी थी, उसमें मैं अपने नूडल्स को इस तरीके से सारे निकाल दूँगी। निकालने के बाद इसमें डालने आ, सारे नूडल्स निकालने के बाद इसमें डाल दूँगी मैं थोड़ा सा ठंडा पानी, जिससे क्या है नूडल्स चिपकेंगे नहीं। इधर इधर मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिए, चिपकेंगे नहीं और जल्दी से ठंडे भी हो जाएंगे। नूडल्स इधर मेरे ठंडे होते हैं जब तक मैंने उस सेम वही कढ़ाई ली है, तो इसमें डालने वाली हूँ मैं एक बड़ा चम्मच तेल। तेल डालने के बाद इसमें देखिए मेरा थोड़ा चेक किया, मेरा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। तो इसमें डालने वाली हूँ मैं एक छोटे आधा चम्मच जीरा। जीरा पाउडर अच्छे से हो जाएगा तो उस जीरा मेरा अच्छे से हो जाएगा तो इसमें डालने वाली हूँ मैं लहसुन। लहसुन जो मैंने काट के रखा हुआ था, लहसुन डालने के बाद इसमें डालूँगी मैं अब अदरक। अदरक जो लंबा काट के रखा था, अदरक डाल लिया थोड़ा सा इस तरीके से चलाने के बाद इसमें अब मैं सारी वेजिटेबल डालूँगी। तो पहले मैंने इसमें डाल दिए हैं आलू।
इसके बाद इसमें डालूँगी मैं प्याज। इन दोनों को थोड़ा सा चलाने के बाद, प्याज डालने के बाद थोड़ा सा चलाऊँगी मैं इनको इस तरीके से। थोड़ा सा चलाने के बाद इसमें अब मैं अपनी सारी वेजिटेबल डाल दूँगी। जैसे इसमें डालने वाली हूँ मैं अब टमाटर, तो इसमें मैंने अपने टमाटर भी डाल दिए। मैं सारी वेजिटेबल एक साथ डाल रही हूँ, इससे कि पकने का, पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और जल्दी से पक जाएँगी। इधर मैंने शिमला मिर्ची डाल दी है टमाटर के बाद। अब मैं इसमें डालने वाली हूँ अपनी गाजर, जो कि मैंने काट के रखी हुई थी। इन सबको सब्जियों को डालने के बाद इस तरीके से थोड़ा सा इसमें सारी सब्जियों को मिक्स चल कर दूँगी चलाते हुए इस तरीके से। और गैस की फ्लेम हमें धीमी ही रखनी है, इसे तेज़ नहीं रखना है। धीमी आंच पे ही हम सारी सब्जियों को फ्राई करेंगे। उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी नमक। नमक आप अपनी टेस्ट के अनुसार थोड़ा संभल के डालें, क्योंकि हमने बॉईल करते टाइम भी नमक डाला था। इधर मैंने थोड़ा सा आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया। इसको नमक और हल्दी को मैं अच्छे से सारी वेजिटेबल में इस तरीके से मिक्स कर दूँगी। मिक्स करने के बाद इसको कवर करके मैं दो से तीन मिनट तक पकाऊँगी। इधर मेरे नूडल्स एकदम ठंडे हो चुके हैं, इस तरीके से हो चुके हैं कि मैं इनको हाथ से छू सकती हूँ। तो इसमें मैं थोड़ा सा आधा चम्मच के करीब तेल डाल दिया है और तेल से मैं नूडल्स को इस तरीके से सारे नूडल्स हाथ से उठा उठा कर एक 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 कर दूँगी और जिससे कि सारे नूडल्स में तेल भी लग जाएगा और ये चिपकेंगे नहीं। इधर देखिए फिर से मैं अपने मसालों के ऊपर आती हूँ, जो कि मैंने सारी वेजिटेबल उसमें डाली हुई थी। तो देखिए यहाँ पे मेरी वेजिटेबल्स ऑलमोस्ट थोड़ी सी पक चुकी हैं। इस तरीके से मैं चलाती रहूँगी, बीच में इसे ये कढ़ाई में लगेंगी नहीं। उसके बाद थोड़ा सा फिर से कवर करके रख दूँगी, क्योंकि अभी थोड़ा सा और टाइम है इनको पकने में। बार बार इनको चलाना पड़ेगा क्योंकि ये कढ़ाई में लगे नहीं। तो इधर मैं डालने वाली हूँ थोड़ी सी लाल मिर्ची इसमें और इसको फिर मैं फिर से लाल मिर्चियों को इन वेजिटेबल्स में मिक्स कर दूँगी और कवर कर दूँगी। बस इसके बाद इसको हटाऊँगी बीच में फिर से दो थोड़ी सी देर बाद मैं इसको हटाने वाली हूँ और इधर मैं थोड़ी सी डालने वाली हूँ कसूरी मेथी। इससे क्या है, नूडल्स में एक अलग ही फ्लेवर आ जाता है। उसके बाद देखिए मेरी बिल्कुल वेजिटेबल जो है वो बिल्कुल पक चुकी है। तो इधर मैंने ली है tomato sauce, दो बड़े चम्मच tomato sauce लिए, इनको मैं इसमें डाल दूँगी अपनी पकी डालने के बाद इधर मैंने ली है green chili sauce, तो इसको भी मैं अपनी सारी वेजिटेबल्स में डाल के tomato sauce और green chili sauce को अच्छे से मिक्स कर दूँगी। इसकी क्वांटिटी आप अपने हिसाब से रख सकते हो, आपको कम या ज़्यादा किस तरीके से चाहिए। बस वेजिटेबल्स मेरी हो चुकी हैं, सॉसेस मैंने इसमें डाल दी हैं, तो अब है नूडल्स डालने की बारी। तो इस तरीके से मैं हाफ हाफ करके सारे नूडल्स को इसमें कढ़ाई में डाल दूँगी। कढ़ाई में नूडल्स डालने के बाद फिर हम इसको आराम से चलाना है, हमें बिल्कुल भी स्पीड में नहीं चलाना है, नहीं तो नूडल्स हमारे सारे टूट जाएँ क्योंकि एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं वो। तो इस तरीके से मैं एक और चम्मच ले लूँगी, दोनों चम्मच की सहायता से मैं इनको इस तरीके से उठा उठा के थोड़ा चलाऊँगी तो ये वेजिटेबल्स में अच्छे से मिक्स हो जाएँगे सारी वेजिटेबल में और सारी वेजिटेबल्स और सॉस और मसालों का फ्लेवर इनमें अच्छे से आ जाएगा। नूडल्स मेरे बन के तैयार है, एकदम सिंपल रेसिपी है। मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएँ मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। नूडल्स एकदम बन के तैयार हैं तो अब है प्लेटिंग करने की बारी। तो इसमें इस तरीके से मैं गरम गरम नूडल्स को प्लेट में निकाल दूँगी। एक बार विश्वास मानिए नूडल्स खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा मेरी रेसिपी को। मिलती हूँ नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए बाय।